Hello students, very good evening, जय हिंद, welcome to Shaurya Bharat Sainik and military school YouTube channel. बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों, आ जाइए क्लास के अंदर। एंड आप सभी को बहुत सारा हकूना मटाटा क्लास के अंदर आने के साथ साथ में क्या करना है, click on the like button, channel को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है। तो सभी नए बच्चों से खासकर मेरा निवेदन है, मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है कि क्लास के अंदर आने के साथ साथ में क्या करना है, आप लोगों को सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, ठीक है ना, और बाकी शेयर करें। तो कौन कौन व्यूवर्स आ चुके हैं? हाय बेटा Vaibhav, how are you, very good evening. Hi Ankush, hello educate, hi Aashna, how are you बेटा, hi hello Ankush, how are you. सभी लोग बच्चों को हेलो हाय। अब ऊपर जितने मैसेज गए I am not able to read it, ठीक है ना। और लाइक, हाँ click on the like button, साथ साथ में कर दो, लाइक बटन पर क्लिक दबा दो, ठीक है। तो हम लोग तैयारी कर रहे हैं, हमारी किसकी तैयारी कर रहे हैं हम लोग, हमारी RIMC की तैयारी कर रहे हैं। और हमने टॉपिक शुरू करा नाउन, और नाउन के साथ में हम लोगों ने जो कल शुरुआत कर ली थी उसका थोड़ा सा एक रिकैप कर लेंगे, जिससे हमें हेल्प आउट हो जाएगा कि हम लोग कर क्या रहे हैं और क्यों ज़रूरी है। क्योंकि आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट जाता है सब्जेक्ट वर्ब का अग्रीमेंट, इसके अलग से रूल्स भी साथ साथ में, तो हम लोग टॉपिक के साथ साथ तो करेंगे, इसके अलावा भी बाद में एक बार कर लेंगे, जिससे क्या हो जाएगा, एक थोड़ा सा रिकैप हो जाएगा आप लोगों के लिए जब हम टॉपिक सारे कर लेंगे। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट मैंने बताया था आपको कि subject is more important to know the subjects. हमारा जो भी इंग्लिश शुरू कर रहे हैं, इंग्लिश में सबसे पहले चीज जाननी ही सब्जेक्ट को लेके होती है, सारी कहानी ही यहीं से शुरू होगी। Then only we are able to learn and know कि what is a verb, है ना, वर्ब को जानना। तो ये हमने कल स्ट्रक्चर देखा कि ये जानना बहुत जरूरी है। तो प्यारे बच्चों से मेरा ये रिक्वेस्ट है कि मुझे बताएं कि what is a subject, what is an object, ठीक है ना। ये आप लोग को बताया है। फिर हाय फिरोजा, how are you बच्चा, welcome to our class. तो मुझे बता दो साथ साथ में कि यस सर ये ये चीजें हैं, ठीक है ना। आपने कल बताया था, इस, इसको ये बोलते हैं, इसकी जगह ये लगाया जाता है। हम्म, एनीबॉडी, हेलो हेलो, हाँ बच्चा, सबको हेलो बोल चुका हूँ मैं, हकूना मटाटा बोल चुका हूँ। अभी मुझे आंसर्स चाहिए आप लोगों के साथ में, ठीक है ना, कि आंसर्स दो कि यस सर सब्जेक्ट ये सब्जेक्ट ये होता है, ऑब्जेक्ट ये होता है, सब्जेक्ट के अंदर ये ये पार्ट ऑफ स्पीच आते हैं, ऑब्जेक्ट के अंदर ये ये पार्ट ऑफ स्पीच आते हैं, ये सारे के सारे। वेरी गुड, वेरी गुड, हाँ वेरी गुड, हाँ पहली बात बिल्कुल सही है। पहली चीज जानकारी रखनी है कि सब्जेक्ट, सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट वो होता है जो आंसर देता है कि कौन क्या कर रहा है ना, कौन कर रहा है, करने वाला कौन है। तो करने वाला कोई ना कोई डूअर होता है। तो इट इज एन, क्या होता है, it is a doer of an action, वो एक एक्शन का करने वाला। वर्ब तो एक्शन वर्ड्स होते ही हैं, ठीक है, और ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के लिए क्या लगाओगे? एंड व्हाट अबाउट ऑब्जेक्ट, है ना, व्हाट अबाउट ऑब्जेक्ट, हम्म बताओ ऑब्जेक्ट बताओ, एक्शन हो गया, ठीक है। And what about, click on the, हाँ चलो चलो बताओ ऑब्जेक्ट क्या है। डूअर ऑफ एन एक्शन बताया हम लोगों ने, डूअर ऑफ एन एक्शन जैसे वैभव ने बताया, बिल्कुल सही बताया कि हमें जानकारी रखनी है कि ये जो होते हैं डूअर, है ना, वो कौन करने वाला होता है पार्ट ऑफ स्पीच में, नाउन वर्ड होंगे और प्रोनाउन वर्ड होंगे, बिल्कुल सही, ठीक है। नाउ टेल मी व्हाट, हाँ ऑब्जेक्ट इज रिप्लायर। बेटा वैभव इतनी बड़ी मिस्टेक मत करो, इज रिसीवर, स्पेलिंग सही करो, ठीक है ना बच्चा, स्पेलिंग सही करना है। एक तो तुम लोग नाम चेंज कर ले तो मेरे को उसमें दिक्कत आती है, नाम बदलो मत, है ना। नाम अब एजुकेट स्टेशन से मुझे कुछ नाम याद नहीं रहने वाला है, कबीर राणा, हाँ रिप्लायर नहीं, कॉपी पेस्ट नहीं करना है, है ना। रिसीवर, जैसे ये डूअर ऑफ एन एक्शन है, ये रिसीवर ऑफ एन एक्शन है, ये रिसीव कर रहा है एक्शन को, क्या कर रहा है, एक्शन को रिसीव करेगा तभी हो पाएगा। जिस तरह से ये पार्ट ऑफ स्पीच इसके अंदर नाउन प्रोनाउन आते हैं, इसके अंदर भी नाउन प्रोनाउन ही आते हैं, ठीक है ना, ये जानकारी रखनी है। हम लोग देखते हैं भाई, ये थोड़ा सा डार्क कलर ले लेते हैं, थोड़ा सा डार्क कलर भाई, एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग, teacher is teaching students. Teacher जो है, अब हम सेंटेंस से जब पूछते हैं कि भाई एक्शन कर कौन रहा है, पहले हमारे पास में सवाल होता है कि एक्शन किसके द्वारा किया जा रहा है। जब हमें आंसर मिल रहा है कि ये एक्शन इसके द्वारा है ना, के द्वारा, बाय है ना, उसके हमें आंसर मिल रहा है कि किसके द्वारा, टीचर के द्वारा। <laughs> तो ये हुआ हमारा डूअर, ये एक्शन कर रहा है। अब एक्शन करा, अब उसने पढ़ा तो रहा है, जैसे आप सब पढ़ रहे हो, तो अब रिसीव कौन कर रहा है? मेरे action, my action is to teach, मैं, मेरा एक्शन है कि मैं पढ़ा रहा हूं, लेकिन उसको रिसीव कौन कर रहा है? रिसीव आप स्टूडेंट्स लोग कर रहे हो, है ना। तो एक्शन को रिसीव करने वाला भी कोई नाउन वर्ड होगा, कोई प्रोनाउन वर्ड होगा, यानी कि वो होगा ऑब्जेक्ट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ऑब्जेक्ट कहलाएगा। ये जानकारी रखनी रिसीवर। तो ये प्रमुख बात बहुत अच्छे से गांठ बांध लो, क्योंकि आगे जब हम, मैंने बात करी सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट की, उसका मतलब यही हुआ सीधे सीधे तौर पर, जो जैसा जैसा हम पढ़ेंगे वैसे वैसे जानेंगे कि अगर सब्जेक्ट यानी कि नाउन प्रोनाउन सिंगुलर होगा तो वर्ब भी सिंगुलर होगा, पहली बात जानकारी रखनी है। नाउन प्रोनाउन वर्ड प्लूरल हो गए तो वर्ब भी प्लूरल ही आएगी, क्योंकि अभी हमने वर्ब बहुत एक्सटेंसिव है, आगे बढ़ेंगे, इसलिए पहले हम सब्जेक्ट को पढ़ेंगे। सब्जेक्ट में भी पहली बात नाउन है, इसलिए हम नाउन के ऊपर जोर दे रहे हैं कि नाउन को पढ़ेंगे। फिर और अग्रीमेंट के जब रूल्स आएंगे तब हम जानेंगे कैसे भाई हम एंड लगा रहे हैं तो प्लूरल बना रहे हैं, हम कैसे कंजंक्शन का यूसेज कर रहे हैं तो हम लोग यूसेज लगा रहे हैं, किस प्रकार से यूसेज होगा, ठीक है ना। डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड लगेंगे तो वो कैसा यूसेज लेंगे, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें एक एक करके आएंगी, लेकिन वो तभी समझी जा सकती हैं जब हम अपने सब्जेक्ट को जानेंगे। हम सब्जेक्ट को जानेंगे कि नाउन प्रोनाउन क्या है, उसके बाद इसकी क्वालिटी को जानेंगे, तो इसकी क्वालिटी को बताने वाले वर्ड्स हो जाते हैं एडजेक्टिव वर्ड्स, वो जानेंगे, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब हमारे पास में पूरा सब्जेक्ट का पैकेज कंप्लीट होता है, then we move forward to verb, तब हम बढ़ते हैं आगे किसकी तरफ, वर्ब की तरफ, कि हाँ भैया अब तुम बताओ क्या क्या एक्शन, अब एक्शन है क्या, फिर समझना है, फिर हमारी पूरी कहानी आगे की पार्ट ऑफ स्पीच की चलने वाली होती है। तो जैसा कि हमें ध्यान है, नाउन वर्ड, नाउन वर्ड का कोई दिक्कत की बात ही नहीं आती है नाउन के कॉन्टेक्स्ट में हम लोगों ने देखा। तो नाउन जब हम बात कर रहे हैं नाउन वर्ड की, तो नाउन सिंपल सिंपल सी बात आती है नाउन के लिए कि वो वर्ड्स जो यूज किए जाते हैं किसी के लिए भी, आपने चाहे कोई चीज को देखा हो नहीं देखा हो, बट यू नेम देम, आप उनको फिर भी नाम लगा देते हो कि भैया ये तो ऐसा है, वो वैसा है। आपने, आप मेडागास्कर आप गए और मेडागास्कर में बड़े अजीब तरीके के पेड़ देखे, तो भी आपने क्या दिया कि यहाँ के पेड़ तो अजीब है, you don't know the name, आपको नाम भी पता नहीं होगा, लेकिन आपको ये ध्यान है कि इस प्रकार की कोई चीज होती है उसको हम पेड़ बोलते हैं। चार पैर पर इस तरह से कुछ चलने वाला जीव है तो उसको जानवर बोलते हैं। तो वी हैव द टर्म, हमारे पास में वो टर्म है उसको यूज करने के लिए। यू डोंट नो एंटिटी, भगवान एंटिटी कौन है, लेकिन at least you have the name कि भैया हमने हवा को सिर्फ महसूस कर रखा है तो भी हमने एंटिटी दे रखी है, है ना। हम अपने देश को लेके बहुत गर्वित महसूस करते हैं कि हम बहुत प्राउड हैं उसको लेकर, है ना, तो भी हमने क्या लगाया, हमने यूसेज करा किसके लिए कि भैया हम गर्व करते हैं, है ना, तो हम उसके लिए करेज वर्ड यूज कर रहे हैं, ब्रेवरी वर्ड यूज कर रहे हैं, तो हमने क्या उसको महसूस करा, बट फिर भी उसको एक टर्म दिया, नाम दिया, तो नाम का दिया जाना ही हमारे लिए नाउन हो जाता है, स्पेसिफिकली जानकारी रखना। फिर अब मुझे बताओ कि हम लोगों ने कल क्या करा था, टाइप्स ऑफ नाउन, तो कौन-कौन से टाइप्स थे, क्या-क्या कैटेगरीज मैंने बनाई थी वो मुझे बता दो, बताओ इसके अंदर कौन-कौन से हमने किन-किन में क्लब करके बनाए थे, है ना, क्लबिंग्स कौन-कौन सी करी थी, हम्म बेटा केतन शर्मा, कल की क्लास में मैंने आपको काफी सारी चीजें समझा दी है, आप प्लीज मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है कि एक बार आप कल वाली क्लास जरूर देख लेना। तो आपकी कल इंट्रो वाली क्लास के अंदर मैंने कई सारी चीजें समझाई थी इंग्लिश को लेकर ही, ठीक है ना। तो इट्स माय हम्बल रिक्वेस्ट, ठीक है, तो आप एक बार कल वाली क्लास को देख लो, ठीक है। Ketan Sharma, it's my humble request कि आप कल वाली क्लास को देख लो, मैंने उसमें एक्सटेंसिवली समझाया है, ठीक है। हम्म बेटा इमोन हनसेन, बेटा ये आप है ना जो अपने आपके पास में एक नंबर होगा, हेल्पलाइन जो नंबर है उस पर आप पूछ लो ये सब चीजें, ठीक है, कि कहाँ कब कौन सी क्लास आने वाली है, वो सारी जानकारी वो देंगे, ठीक है। हम्म हाँ, very good, very good Vaibhav. तो हमने क्लबिंग करनी जरूरी हो जाती है, क्लबिंग इज मोर इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। तो क्लबिंग के अंदर हमें जानकारी रखनी है पहले। तो पहले जैसे कि बिल्कुल सही वैभव ने बताया है कि हम लोग क्या लिखते हैं, हाँ बिल्कुल सही, मैं यही देख रहा था कि सही लिखा है कि नहीं लिखा है, नहीं आ, हाँ कबीर राणा का है प्रॉपर कॉमन मटेरियल एब्स्ट्रैक्ट, और एक नाउन को तुम भूल गए हो कबीर, और कैट आपने क्लबिंग नहीं करी है इसके अंदर, ठीक है, तो क्लबिंग भी करो साथ साथ में। कंपाउंड नाउन नहीं बेटा, कंपाउंड नहीं, कंपाउंड नहीं करना, थोड़े थोड़े मिस्टेक्स कर रहे हो, यानी कि क्लास में ध्यान नहीं देते और रिवीजन नहीं करते हो। जो बच्चे रिवीजन नहीं करते ना उनके साथ में मोस्टली दिक्कतें आती है, तो इसलिए कहता हूँ रिविजन इज मस्ट, रिविजन बहुत जरूरी चीज हो जाती है। तो हम पहले करते हैं काउंटेबल, कि जिनको गिना जा सकता है भैया, इसलिए हमने क्लब करा, एक बड़ी कैटेगरी बनाई काउंटेबल की, जिसमें हम लोग उन सब नाउन की काइंड्स को रख सकते हैं, फिट कर सकते हैं, जिनको हम गिन सकते हैं। फिर हमने एक और क्लब करा अनकाउंटेबल में उन सभी नाउन्स को जिनको हम लोग गिन नहीं सकते, ठीक है ना, जिनको गिना नहीं जा सकता। तो हमने क्या कर दिया, उनकी अलग कंपनी बना दी कि भैया जैसे हम लोग रोज बनाते हैं, गर्ल्स इस रो में बैठ जाते हैं, बॉयज इस रो में, अपना भी कर लेते हो आप लोग, खुद क्लबिंग कर लेते हो कई बार स्कूल्स के अंदर या कोचिंग के अंदर। बस वही बात ये हो जाती है काउंटेबल अनकाउंटेबल में कि हम अपने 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 खुद की क्लबिंग्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें जानकारी रखनी है इसमें। फिर हमने क्या देखा काउंटेबल के अंदर, प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन, जिनको याद नहीं रहता वो इसलिए याद नहीं रहता क्योंकि वो क्लास में साथ साथ में अपने नोट्स नहीं बनाते, याद नहीं रखते, गड़बड़ी वहीं पर आती है, तो वो गड़बड़ी करनी नहीं है। और कलेक्टिव नाउन, ठीक है ना बेटा, ये ध्यान रखो, कलेक्टिव नाउन। तो काउंटेबल में कौन कौन से आते हैं, प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव। गांठ बांध लो, याद रख लो, जिनको गिना जा सके, जिनको नहीं गिना जा सकता वो हो जाता है एब्स्ट्रैक्ट, है ना, और मटीरियल।
ठीक है, ये स्पेसिफिकली जानकारी रखनी है। तो अब मैं एक एक करके सब समझाऊंगा, है ना। प्रॉपर नाउन से जैसे नाम से पता लग रहा है किसी स्पेसिफिक का नाम लिया जाता है, कॉमन से कोई स्पेसिफिक का नाम नहीं लिया जा रहा तभी कॉमन है। कलेक्टिवली जब पूरे किसी ग्रुप को हम लोग रेफर करेंगे तब करेंगे हम लोग, ठीक है ना। एब्स्ट्रैक्ट जिसमें हम बिल्कुल महसूस करते हैं, हम, हम फाइव सेंसेस से उसको परसीव के जगह हम उसको महसूस कर पाए तब हम लोग लगते हैं। मटेरियल जिससे किसी चीज़ का निर्माण किया जाता है। तो ये एक एक करके हम लोग पढ़ना शुरू कर रहे हैं। तो हमने कल हालांकि I think इतना तो करा होगा, प्रॉपर नाउन की तरफ करा नहीं करा, मुझे थोड़ा सा बता दो कि यस सर हमने प्रॉपर नाउन कर लिया था, ठीक है। हाय जतिन, how are you बच्चा, ठीक है, बता दो बता दो, ठीक है। सो प्रॉपर नाउन, नाम ही है प्रॉपर, नाम ही है प्रॉपर। प्रॉपर का इन द सेंस जब हम किसी विशेष की बात करते हैं, किसकी बात कर रहे हैं, किसी विशेष की, किसी खास की बात कर रहे हैं कि भैया बहुत खास है, बहुत विशेष है, यानी कि वो कोई एक ही है, जिस जो विशेष तो एक ही इंसान हो सकता है आपकी लाइफ में, आपका बेस्ट फ्रेंड तो एक ही होगा, बाकी नो डाउट आपके बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे, तो वो विशेष है आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में वो बड़ा खास है, इसलिए वो आपके लिए प्रॉपर नाउन हो गया, वो अपने आप में पर्टिकुलर है, है ना, वो आपके लिए स्पेसिफिक है, ठीक है। तो ये जानकारी रखनी है। प्रॉपर नाउन से हमें किसी विशेष खास व्यक्ति का पता लगता है, इसलिए ये कहलाता है व्यक्तिवाचक, है ना, संज्ञा कहलाती है, इसलिए इसको हम व्यक्तिवाचक बोलते हैं कि भैया इसे खास व्यक्ति का, खास जगह का, खास एनिमल का, खास चीज का पता लगे, कॉमन चीज का नहीं, अरे गहरे कोई भी चीज उठा ली कि भैया ये चीज बोल दी, अरे नहीं भैया कि ना, अरे तलवार तो बड़ी शान की बात होती है, तलवार किसकी, टीपू सुल्तान की तलवार। अब यहाँ पे चीज स्पेसिफिक हो गई कि किसकी तलवार की बात कर रहे हैं सर, है ना। हम कहते हैं कि भैया राजगद्दी राजा के लिए, या राज जो गद्दी होती है वो राजा की विशेषता को और एनहांस करती है। हम कह रहे हैं किसका, हम कहें पिकॉक थ्रोन, है ना, पिकॉक थ्रोन था शाहजहां के टाइम का, वो उसकी बात करें तो स्पेसिफिक चीज हो गई, ठीक है। एनिमल में अब मैं कहूँ लायन जो है वो तो जंगल का राजा है, हाँ भाई जंगल का राजा होगा, लेकिन कौन सा लायन, अब तो लायन कोई भी हो सकता है, तो वो कॉमन में चला जाएगा। मैं कहता हूं कि मुझे तो नार्निया मूवी का जो लायन था ना अरसलान, मुझे तो वो बहुत शानदार लगा था, गजब का लगा था, क्या उसकी है ना, उसका क्या एनिमेशन था। तो अब आपके दिमाग में कौन सा लायन आ गया, सीधे सीधे एग्जैक्ट लायन आ गया नार्निया मूवी का वो अरसलान, बड़ा सारा लायन, ठीक है। तो यहां पे मैं स्पेसिफिक हो गया, विशेष हो गया, मैंने बहुत सौ में से एक गिनती करके बता दिया। तो यहां पे आप क्या ध्यान कर, जानकारी रख रहे हो कि आप आंख बंद करो और उसका इमेजिनेशन करते ही वो चीज सामने आ जाए एग्जैक्ट, है ना, तो हमारे लिए वो हो जाता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, यानी कि प्रॉपर नाउन। अभी कुणाल शर्मा का एक बार मैं पहले पढ़ लेता हूं मैसेज, फिर आगे बढ़ूंगा। हम्म, in a sentence है, ये क्या सेंटेंस हुआ? How can we count bees in a sentences? तो अब आपने खुद ने बी का बीज बोल दिया ना, यानी कि वो काउंटेबल हो सकती है, ठीक है। और उसके लिए कलेक्टिव वर्ड लगाते हैं हम लोग, है ना। कलेक्टिव वर्ड लगाएँगे तो क्या लगाएँगे, कोई मुझे बताएगा कलेक्टिव नाउन क्या है? इसके लिए क्वेरी का हेल्प आउट करो कुणाल शर्मा के लिए कि क्या लगाएगा ये, है ना। कुणाल खुद ही बताएगा कि क्या लगाएँगे। हम लोग कई बार जब आपके सामने बहुत सारी मधुमक्खियाँ हैं तो आप लोग भागोगे ना, तो आप कहोगे मधुमक्खियों के ग्रुप ने आपके ऊपर हमला कर दिया, तो वो ग्रुप क्या कहलाएगा पूरा बताओ। हम्म, तब आप कैसे काउंट करोगे? इसको काउंट करना और आसान हो गया अब तो आपके लिए। क्यों आसान हो गया अभी बताऊँगा क्यों आसान हो जाएगा आपके लिए इसको काउंट करना, ठीक है। हाँ, तो कैसे काउंट करेंगे, तो बै-, तुम बैठ के एक एक को काउंट करना है ना, मधुमक्खियों को पकड़ना फिर गिनना 1 2 3 4, at least they are, they comes in category of common noun, countable में आती है इसलिए। हाँ प्रॉपर, हाँ रो-, Rohan is the best student, बिल्कुल सही है। हाँ जतिन सही कह रहा है, पकड़ के लिया। <laughs> Swarm of bees, very good बच्चा, स्वॉर्म ऑफ बीज बिल्कुल सही है। हाँ जो उसका घर होता है वो हाइव कहलाता है वैभव, ठीक है ना। तो झुंड जो पूरा होगा वो तो स्वॉर्म कहलाएगा, ठीक है। जो उनका घर होगा ना, जिस जहाँ पे वो रहती है, जो उनका, जो उनका घर बनाया जाता है, ठीक है। अब जैसे हम भीड़ है, हम लोग हैं, अब हम लोग बन-, इकट्ठे हो जाएँगे तब तुम क्राउड बनाएँगे। अब हम रहते कहाँ हैं, रहते तो हम घरों में रहते हैं, हाउस में रहते हैं, ठीक है। तो वो वाली बात हो गई, स्वॉर्म लगाते हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो स्वॉर्म मिल गया आपको आंसर। अभी हम देखेंगे कि स्वॉर्म जो है वो किस लिए कैसे काउंटेबल हो जाएगा, वो हम सिंगुलर काउंट करेंगे, अभी आएँगे हम लोग। तो प्रॉपर नाउन से हमें जानकारी रखनी है। सिंपल सी बात है कि जिसको आप सोचो और एग्जैक्ट उसकी पिक्चर आपके दिमाग में आ रही है तो वो आपके लिए प्रॉपर नाउन है, कहीं पर भी आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। अब दिक्कत आ जाती है कॉमन नाउन की, क्योंकि सबसे ज्यादा हमारे सिंगुलर प्लूरल तो हमारे कॉमन नाउन से ही बनने वाले हैं। अब यहाँ पर कोई चीज स्पेसिफिक नहीं है। अब बीज, कौन सी बीज है ना, हाँ कॉलोनी बिल्कुल सही है, हाँ स्वॉर्म, क्राउड, क्राउड किसका हो गया जतिन, किसका बना रहा है क्राउड, पीपल का। आगे लिखो ना, है ना, हाँ आगे लिखो किसका बना रहे हो, किसका वर्ड यूज कर रहे हो, तो पता लगे जिसके लिए लगा रहे हो, ठीक है। तो कॉमन नाउन जैसा कि नाम बता रहा है कि पूरी की पूरी क्लास कैटेगरी को, यानी कि पूरी की पूरी जाति को रेफर कर रहा है, तो वो जातिवाचक संज्ञा है ना यूज किया जाता है, बोला जाता है। तो अभी जैसे मैंने कहा lion is the king of jungle, तो कौन सा लायन, कोई भी लायन हो सकता है, है ना। Boys of my class are very intelligent, तो कौन से लड़के, बस मेरी क्लास वाले। तो यहाँ पे बस क्या हो रहा है, कॉमन वर्ड यूज करा मैंने, बॉय, स्टूडेंट, गर्ल, है ना, अकेडमी, कौन सी, अभी मैं कहूँ शौर्य अकेडमी, तो मैं स्पेसिफिक हो गया यहाँ पर कि एक ही अपने आप में, है ना, अकेडमीज बहुत सारी होती हैं। तो वो वर्ड जो हम कॉमनली यूज करते हैं किसी एक क्लास कैटेगरी के लिए, हम कहते हैं कि इंडिया के आदमी है ना बड़े आलसी होते हैं, ऐसे मैंने बोल दिया, तो अब कोई एक आदमी की बात करी नहीं, मैंने एक पूरी क्लास कैटेगरी की बात कर दी। मैं कहूँ जापान के जो लोग होते हैं वो बहुत ही क्रिएटिव होते हैं, तो पूरी की पूरी बात हो गई, पूरे पूरे जाप-, जापान के आद-, लोगों के लिए बात हो गई कि बहुत क्रिएटिव है, बहुत इनोवेटिव है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग यूज कर रहे हैं पूरी क्लास कैटेगरी के लिए, ये जानकारी रखनी है। तो विलेज इज वेरी स्मॉल, गांव छोटा है, बॉयज प्लेइंग, लड़का खेल रहा है, तो ये तो कॉमन सी चीजें हो गई। हाँ हाँ कुणाल शर्मा बेटा प्लीज, है ना, इट्स माय हम्बल रिक्वेस्ट कि क्लास में आते हो तो थोड़ा सा आ, आप अच्छे बच्चे हो, बिल्कुल अच्छे स्कूल्स में पढ़ रहे हो, अच्छी शिक्षा ले रहे हो, तो अच्छे से हम्बल तरीके से ही लोगों को भी डील करना है हमें, है ना। हमारा एटीट्यूड ही हमें आगे लाइफ में आगे बढ़ाएगा, ठीक है बच्चा, ये जानकारी रखो। जतिन भी आपकी जैसा आपका फ्रेंड है, शायद आपसे छोटा ही होगा, तो अच्छे हम्बली उसको मना कर दो कि देखो बच्चा मुझे नहीं अच्छी लगती ऐसी लैंग्वेज, तो प्लीज डोंट यूज, ठीक है। तो लेग पुलिंग से आप लोगों का टाइम वेस्ट होगा, क्लास के अंदर भी टाइम वेस्ट होगा। इससे बढ़िया क्या होती है कि हम लोग हमारा जो एनर्जी है, जो ये टाइम है, उसको हम कंस्ट्रक्टिव वे में यूज करें, ठीक है बच्चा, ये जान के रखो। हाँ बेटा, hi Santosh, very good evening बच्चा, आ जाओ क्लास के अंदर, ठीक है। तो ये एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ पहले बता दूं मैं कलेक्टिव नाउन की तरफ आगे बढ़ने से पहले। तो शौर्य भारत जो है वो उन सभी बच्चों के लिए एक बहुत ही अनूठी प्यारी सी सौगात लेकर आ रहा है। जो भी बच्चे sainik school की RMS और आर, RIMC की तैयारी कर रहे हैं, सॉरी, तो वो स्कूल के साथ साथ कोचिंग की सुविधा ले सकते हैं। और वो भी कैसे, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रेसिडेंशियल प्रोग्राम है जो फोर्थ क्लास से ऊपर के बच्चों के लिए शुरू किया जा रहा है, ठीक है। उसके अंदर आप, आप रहें हॉस्टल की तरह, हॉस्टल लाइफ को जिएंगे, एंजॉय करेंगे, साथ साथ में अपनी कोचिंग तैयारी वगैरह करेंगे, कोई टेंशन नहीं कि अरे ऑनलाइन क्लास देखनी है, ये देखनी है, ऑफलाइन बैठो, पढ़ाई करो, मज़े करो, और हॉस्टल के साथ में अपने फ्रेंड्स बनाओ, लाइफ को एंजॉय करो। तो उसके लिए आपको लगता है कि फीस बहुत भारी पड़ने वाली है, मैं कैसे करूंगा, पेरेंट्स को भी मुश्किल हो जाएगी, तो कोई बात नहीं, उसके लिए भी एक स्कॉलरशिप टेस्ट ला रहे हैं जिससे वो जो एलिजिबल बच्चे हैं, है ना, वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे और उनको स्कॉलरशिप मिल जाएगी, तो वो आराम से रह सकते हैं। वो टेस्ट कब कब होने वाले हैं, यानी कि अभी फोर्थ फरवरी को, इलेवेंथ फरवरी को, फिर ट्वेंटी फोर्थ मार्च को होंगे ये पेपर, और वो भी ऑनलाइन। टाइम होगा सुबह दस बजे से, सभी के लिए ओपन है। आपको शौर्य भारत डॉट कॉम पर लॉगिन करना है और नीचे अगर आपको कोई ज़्यादा क्वेरी रहती है और भी चीज़ें पूछनी है तो वी हैव द नंबर, आप उस नंबर पे कॉल लगा के बाकी क्वेरीज को पूछ लेना, ठीक है। ये जानकारी रखनी है। आ जाओ आगे बढ़ते हैं कलेक्टिव नाउन में, हमें कलेक्टिवली आगे बढ़ना है, ठीक है। तो यस, हाँ, okay sir, very good Kunal, हाँ देखो Jatin, very good Jatin, thank you so much for keeping my word, है ना, तो अच्छे अच्छी बात होती है। हम्म, अच्छा संतोष जा रहा है, चलो बाय बच्चा, ठीक है, अभी हाय बोला, अभी बाय भी कर रहा है। थर्टीन व्यूवर्स हैं, viewers please click on the like button. हाँ very good Kunal, keep it up, है ना, ये अच्छी, ये this is called the team spirit, है ना, यही होनी चाहिए कि आप लोग अच्छे बच्चों की तरह फ्रेंड्स बन के रहो ना। हम लोग इंडिया में कहाँ कहाँ बैठे हैं, लेकिन सब हम लोग एक क्लास में इकट्ठे होके बैठे हैं, है ना। तो ऐसे ही हम लोग भी एक पूरी अच्छी कलेक्टिवली अच्छा कुछ काम करें अपनी लाइफ में, ध्यान रखना। तो ये आ गया है हमारे पास में कलेक्टिव नाउन, यानी कि समूहवाचक, यानी कि पूरे ग्रुप को यूज किया जाए वर्ड एक के साथ में, है ना। हम लोग यूज कर रहे हैं समूह के लिए पूरे। अब जैसे मैंने कहा क्लास की बात करी कि my class is very good, तो मैंने क्या बोला, माय क्लास, मेरी क्लास जो है, क्लास में बहुत, क्लास किससे बनती है, बहुत सारे स्टूडेंट से बन रही है, है ना, कंसिस्ट ऑफ मेनी स्टूडेंट्स बन रही है उससे बहुत सारी। तो लेकिन मैंने यूज कैसे करा, मैंने उसको सिंगुलर यूसेज करना है। जैसे अभी कुणाल ने पूछा मधुमक्खियों के लिए, तो सबने बताया स्वॉर्म ऑफ बीज, है ना, तो मधुमक्खियों का जो झुंड है वो पीछे पड़ गया। तो मैंने कहा swarm of bees is after ना द बॉय, तो उसके लड़के के पीछे पड़ गया। तो हमने यूज करा, क्या यूज करा, तो अब जब हम क्या कर रहे हैं, पूरा ग्रुप क्लास कैटेगरी भले वो बहुत सारे लोगों से बन रहा है, लेकिन उसको हम क्या कंसिडर करते हैं, सिंगुलर कंसिडर करेंगे, एक कंसिडर करेंगे। ये पहली बात जानकारी रखनी है। सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट की जब हम बात करते हैं तो ये एक इंपॉर्टेंट बात जानकारी हो जाती है, क्योंकि हम देखते हैं कलेक्टिव नाउन है, इसमें तो बहुत सारे नाउन आ रखे हैं, तो भैया हमें वर्ब तो प्लूरल लगानी पड़ेगी। यहीं पर यही जो यही रूल्स बन बनते हर एक जो भी आप पार्ट ऑफ स्पीच में जाओगे उसमें ऐसे ही रूल्स आते जाएँगे और हम उनको इकट्ठे करते जाएँगे, वही सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट कहलाएगा। आगे बात समझ में? तो यहीं इसलिए शुरुआत में देख लो, आप कहोगे सर सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट बोल रहे हो, इसका कोई एक एग्जाम्पल तो पता लग जाए। तो यहीं से एक एग्जाम्पल शुरू हो चुका है कि कलेक्टिव नाउन हम लोग देखते हैं कि बहुत से समूह से, बहुत सी चीजों से, जानवरों से, इंसानों से बन रहा हो, लेकिन यूसेज कैसे किया जा रहा है, सब्जेक्ट दिखने में प्लूरल लग रहा होगा लेकिन उसका यूसेज कैसा होगा, यूसेज सिंगुलर होगा, यानी कि वर्ब कैसे आएगी, वर्ब सिंगुलर आएगी। यूज क्या होगा, वर्ब क्या लगेगा, वर्ब सिंगुलर लगेगा, सिंगुलर वर्ब का यूसेज। यही बात आपको जानकारी रखनी है, यही रूल्स कहलाते हैं, यही छोटे-छोटे रूल्स बन जाते हैं। अपनी नोटबुक में इसको सही से एंट्री करनी होती है तब याद रहता है। तो अब हम लोग ये पढ़ना शुरू करते हैं किसको, कुछ ऐसे, अ, वर्ड्स को जो हम अक्सर यूसेज लेते हैं कलेक्टिव के तौर पर। तो हर्ड वर्ड है, ठीक है ना, हर्ड, ये सुनने वाला हर्ड नहीं है, सुनने वाला H E R D heard अलग है, है ना। मैंने सुना था, हम कहते हैं ना हमने कोई कहानी सुनी थी, तो वो जो पुरानी बात हम लोग लगाते हैं, हियर का हर्ड लगाते हैं, वो वाला वर्ड अलग है, स्पेलिंग अलग है, होमोफोन्स की तरह हम लोग कह सकते हैं उसको, ये ध्यान के रखना। तो हर्ड किसके लिए साथ में लगाते हैं, herd of cows, herd of buffaloes, herd of cattle, रेवड़, ठीक है ना, हर्ड ऑफ क्रेन्स, क्रेन्स तो आपने ब-, बगुले सारस देख रखे होंगे वो, herd of deer, herd of donkeys, herd of elephants, herd of goats, herd of horses, herd of moose. देखो मूज बता दूँ मैं, मूज आप लोगों ने देखा होगा, रेंडियर जैसा एक बड़ा सा है ना, अ, अ, हिरण जैसा होता है। हिरण तो हालांकि छोटे होते हैं, स्टैग आप लोग देखते हो बड़े-बड़े जो, अ, नील गाय जैसे बड़े-बड़े जानवर होते हैं, हिरण और उसकी कैटेगरी में आते हैं, बड़े-बड़े से सींग होते हैं उनके और, अ, ठंडी जगहों पे रहते हैं, वो वाले जानवर है मूज। ऑक्सन यानी कि सांड है ना, herd of oxen, herd of pigs, herd of ponies. Ponies छोटे घोड़े, घोड़े छोटे-छोटे घोड़े होते हैं, उनको पोनीज बोलते हैं। तो herd of ponies. Herd of seals, seals तो आप लोग देखते हो पानी में रहती हैं। हर्ड ऑफ याक्स, याक्स आप लोग देखते हो कि पहाड़ी इलाकों पे रहते हैं, बड़े-बड़े बीस्ट जैसे दिखते हैं और है ना सर्दी के इलाकों में ऊपर चढ़ने के लिए आसान का हेल्प आउट करते हैं। हर्ड ऑफ जीब्रास, तो हर्ड जो वर्ड है हम मोस्टली इन सब एनिमल्स और इन सब के ग्रुप के लिए यूसेज में लगाते हैं, इनको याद रखना है। हम्म, नहीं मूस दानव नहीं है बच्चा, <laughs> जतिन कोई दानव नहीं है, वो एक तरह का जानवर है, ठीक है, ध्या-, ध्यान रखना। आपने फ्रोजन मूवी देखी होगी, फ्रोजन में एक आपने देखा होगा कि, अम, एक, अ, प्रिंस होता है या कोई एक मैन होता है जिसके पास में है ना एक रेंडियर टाइप का एक उसके पास में हिरण होता है, वो मूज होता है उसके पास में, ठीक है। पैक, पैक वर्ड हम लोग लगाते हैं जब झुंड छोटा हो, हर्ड में ज्यादा नंबर, नंबर ऑफ एनिमल्स जो है, नंबर ऑफ जो क्रीचर्स है वो ज्यादा हो जाते हैं, पैक के अंदर थोड़े से कम हो जाते हैं, नंबर ऑफ जो है ना वो कम हो जाएंगे। तो पैक ऑफ डॉग्स, डॉग्स के लिए ग्राउज है ना, पैक ऑफ गर्ल्स, गर्ल्स यानी हमारे सीगल्स, सीगल्स आप लोगों ने देखा होगा। पैक ऑफ हाउंड्स, हाउंड्स भी एक kind of dogs. Pack of mongooses, नेवले होते हैं उसके लिए। पैक ऑफ म्यूल्स, म्यूल्स यानी खच्चर, ठीक है ना। Pack of rats, pack of sharks, pack of weasels, weasels भी मोंगूज की तरह लिखने वाले छोटे छोटे से जानवर होते हैं। पैक ऑफ वुल्व्स, ठीक है ना, तो ये लगाते हैं हम लोग, ठीक है। तो हम लोग पैक वर्ड लगाते हैं इन सबके साथ में, pack of dogs, pack of gulls, hounds, mongooses, mules, rats. Rats के लिए भी एक और वर्ड भी आएगा, क्योंकि रैट क्या होता है, हाँ पिक्चर ऑफ मूज। बेटा अभी तो मैं कहाँ से दिखा दूं, यहाँ पर अभी मेरे पास में नहीं है, बट आ, तुमने कहा है तो I will show you in, in है ना, इन द लेटर क्लासेस में, अगली जो क्लासेस होंगी नेक्स्ट क्लासेस, उसमें मैं जरूर से बताऊंगा आपको, ठीक है। हम्म, हाँ मुझे लगता है कि फोटोज लगानी चाहिए, है ना, जिसे ध्यान रहे कि अच्छा इसके लिए लगाया जाता है, वरना कंफ्यूजन रहे। कोई बात नहीं, आप लोग अभी तो you have the Google also, you have the Google बाबा, आप उस पर गूगल करके देख सकते हो। इतना आजकल तो वो टाइम रहा नहीं जिसमें आप लोग कंफ्यूजन में इतना रहो, है ना, ये ध्यान रखना। नहीं बेटा प्लूरल, आपने क्या लिखा, आपने सिजर्स लिखा ना, आपने खुद ने ही वर्ड क्या लिखा, सिजर्स लिख दिया। तो जो आपने वर्ड ही सिजर्स लिखा है यानी कि वर्ड ही प्लूरल है बच्चा, है ना, तो उसका यूसेज भी क्या होगा, उसका यूसेज भी प्लूरल ही होगा। अभी मैं सब समझाऊंगा, चिंता मत करो। जैसे ही हमारा कलेक्टिव खत्म होगा, एब्स्ट्रैक्ट मटेरियल खत्म होगा, तो हम लोग सिंगुलर प्लूरल की तरफ ही जाएंगे और तब मैं आपको बताऊंगा कि हमें क्या वर्ड लगाना है, ठीक है ना। तब यूसेज देखेंगे हम लोग, हर एक चीज का यूसेज देखेंगे, चिंता मत करो, सिंगुलर प्लूरल में सारी चीजें बताऊंगा। हम्म।
अब कबीर देखो आपने पूछा है तो आपको यहाँ पे ही बता दूं मैं कि सिजर्स अगर हम यूज कर रहे हैं तब तो प्लूरल है, लेकिन मैं कहूं अ पेयर ऑफ सिजर्स तो यानी कि एक जोड़ी, तब हम सिंगुलर यूसेज लगाएंगे। अगर हम नॉर्मल वर्ड करें, मैं कहूं सिजर्स आर, है ना, तो क्या लगाऊंगा मैं, उसको प्लूरल यूज करूंगा। अच्छा हट, हटा भी दिया, अरे बेटा कोई बात नहीं, सीख ले। चलो आगे बढ़ते, कलेक्टिव की बात चल रही है। फ्लॉक वर्ड, फ्लॉक होता है वो भी झुंड के लिए लगाते हैं, तो मोस्टली जो फ्लॉक वर्ड है वो हमारे लिए यूज होता है किसमें, वो, वो यूज होता है हमारे लिए बर्ड्स के कॉन्टेक्स्ट में। तो flock of birds, flock of bustards, bustards godown. आप राजस्थान में कोई बच-, कोई जा, कोई होगा राजस्थान का तो उसको पता होगा, राज्य पक्षी है गोडावन, ठीक है ना, तो गोडावन के लिए वर्ड होता है bustard. Flock of camels, flock of chickens, flock of ducks, flock of geese, flock of goats, flock of parrots, flock of pigeons, flock of seagulls, flock of sheep, flock of tourist. Tourist तो आप लोगों को पता है सैलानी घूमने के लिए आते हैं। आप जिस भी शहर में होगे वहां कहीं ना कहीं कोई ना कोई घूमने के लिए आता है। अंडमान निकोबार वाले देख रहे हैं कि हाँ लोग घूमने आ रहे हैं, राजस्थान वाले देख रहे हैं हाँ उनके वहां घूमने आ रहे हैं, कश्मीर वाले देख रहे हैं उनके वहां घूमने आ रहे हैं। यानी कि इंडिया में हम कोई ना कोई घूमने के लिए आता ही रहता है, टूरिस्ट आते ही रहते हैं, तो टूरिस्ट के लिए लगाते हैं हम लोग। टर्कीज, टर्कीज एक तरह के हेन, एक प्रकार की हेन होती है, है ना, बड़ी सी होती है, लोग अक्सर खाते हैं। I am, I am from, बेटा लगाओ I am of Rajasthan नहीं, I am from Rajasthan, मैं राजस्थान से हूं, है ना। जैसे मैं I am also from Rajasthan, तो मैं क्या बोल रहा हूं, I am from Rajasthan, तो यूज this thing, ठीक है, ये ध्यान रखना। बस्टर्ड्स बेटा गोडावन, एक तरह के पक्षी होते हैं, ज्यादा ऊंचे नहीं उड़ पाते, है ना। आप लोग सर्च करना, अभी बहुत रेयर स्पीसीज में आ रहे हैं बस्टर्ड्स, है ना। बस्टर्ड्स की जो पॉपुलेशन है वो दिन ब दिन कम होती जा रही है। हम्म, गूगल पर देखो, बिल्कुल सही जतिन कह रहा है, वो भी एक तरह के पक्षी होते हैं गोडावन, ठीक है। अब उनकी संख्या कम हो रही है, दे, दे, वो ज्यादा उड़, उड़ नहीं पाते हैं। हम्म, yes I am from Rajasthan, बिल्कुल सही है, वेरी गुड, ठीक है। चलो आगे और वर्ड्स को पढ़ना है हम लोगों को। <clears throat> हम्म, स्वॉर्म, अब देखो अभी अभी कई बच्चों ने स्वॉर्म ऑफ बीज लिखा था, बिल्कुल सही है। स्वॉर्म भी झुंड होता है, जब छोटे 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 कीड़े होते हैं वो एक साथ होते हैं, ठीक है। तो स्वॉर्म ऑफ एंट्स, एंट्स के लिए आर्मी वर्ड भी यूज किया जाता है, army of ants, army of ants भी यूज किया जाता है। तो swarm of ants, army of ants, है ना, swarm of bees, swarm of butterflies, swarm of eels. Eels लंबी लंबी सी मछलियां होती है, आप लोग देखते हो ऐसे ऐसे, है ना, मछलियां ही होती है, सांप जैसी दिखती है लेकिन पानी में रहती है, है ना, तो वो उसको ईल्स बोलते हैं हम लोग। फ्लाइज, मक्खियां, मक्खियां घर में उड़ती हैं। इंसेक्ट्स, छोटे छोटे से कीड़े होते हैं उनके लिए। रैट्स, चूहों के लिए हम लोग स्वार्म लगाते हैं। आपने एक वो स्टोरी देखी होगी पाइपर वाली, जिसमें वो एक साथ शहर से सारे चूहों को बाहर निकालता है। तो स्वार्म ऑफ रैट्स, है ना, रैट्स का पूरा के पूरा झुंड बड़ा सारा, उसके लिए लगाते हैं। अब वर्ड होता है शोल, शोल होता है और साथ में हम लोग यूज कर सकते हैं स्कूल।
ध्यान रखना। तो शोल या स्कूल, तो ये फिश के लिए यूज किया जाता है, काइंड्स ऑफ फिश। तो बास बोले, हेरिंग्स बोलूं, प्लिकार्ड्स बोलूं, सालमन बोलूं, ये सब अलग-अलग प्रकार की मछलियाँ हैं, ठीक है ना। ये विभिन्न प्रकार की मछलियों के नाम है, काइंड्स ऑफ फिश, ठीक है। बहुत प्रकार की मछलियों के नाम है, बास, हेरिंग्स, प्लेकार्ड, सालमन, तो ध्यान रखना। तो ये मैं सोचो कि सर ये क्या है, हम्म, नहीं बेटा वो अलग है, इलेक्ट्रिक जो वाली होती है ना, ईल्स, वो अलग होती है, थोड़ा डिफरेंस है ईल्स में और इलेक्ट्रिक वाली में थोड़ा डिफरेंस होता है, तो वो अलग थोड़ी सी प्रजाति हो जाती है, एग्जैक्ट तो नहीं होती, थोड़ी चेंजेस होते हैं उसमें, ठीक है ना। हम्म, school of fish, school of bass, school of herrings, whales, ठीक है ना। तो हम लोग लगाते हैं इनके लिए, मछलियों के लिए लगाते हैं। तो ये जानकारी रखनी जब भी हम बात करते हैं स्कूल की, शोल की, ये, ये स्पेसिफिकली ध्यान रखना है, ठीक है। चलो और भी वर्ड्स देखते हैं। ग्रुप, ग्रुप तो समूह होता ही है, आप लोग बनाते ही हो समूह, तो वर्ड ही तो इसी के लिए, ये समूह के लिए। तो group of islands, group of people, group of dancers, group of engineers. तो इस ग्रुप से मुझे एक कोई क्वेश्चन आया है, मैं पूछ लेता हूँ आप लोगों से कि इसके, इसके लिए ये वर्ड में दोनों में डिफरेंस क्या है, है ना। ट्रूप किसके लिए लगाते हैं और ट्रूप किसके लिए लगाते हैं, ये बताओ। अब हम देख रहे हैं स्पेलिंग्स अलग-अलग हैं लेकिन साउंड सिमिलर है, तो हम लोग लगाते हैं homophones. Hmm, now tell me, troop किसके लिए और T R O U P E troupe किसके लिए? एनीबॉडी? सर्च किया तो वो कटी हुई और बेक्ड हुई सैल्मन फिश देखा। <laughs> हाँ बच्चा जतिन, इसलिए क्योंकि सैल्मन जो फिश होती है वो सबसे ज्यादा खाई जानी फिश में से है, ठीक है ना। मोस्टली लोग सैल्मन ज्यादा खाते हैं लोग बाग। हाँ very good, very good Kabir, ठीक है, हम्म, वेरी गुड। तो यानी कि तुम लोगों ने पिछली कुछ क्लासेस देखी है जब तुम थोड़े से हो रहे हो, होशियार हो रहे हो। और ये T R O U P E troupe बताओ। Very good, very good, keep giving the answers. Hmm, बताओ बताओ जल्दी बताओ। हाँ जतिन सही था, उसको हाँ डिलीट नहीं करना चाहिए था, सही आंसर था, गलत नहीं था। सो, ये जानकारी रखनी, डबल ओ जिसके पीछे आए वो मोस्टली होता है ट्रूप ऑफ सोल्जर्स, ठीक है, ऑफ मंकीज, मंकीज के लिए भी और भी हम लगा सकते हैं। जो एक के पीछे आए, जैसे डबल ओ एक के पीछे एक आ रहा है ना, उसी प्रकार से जो एक के पीछे एक चले, दल चले, है ना, उसके लिए लगाते हैं हम लोग। और ये T R O U P E troupe होता है, ये परफॉर्मर्स के लिए, जैसे डांसर्स के लिए हम लोग लगा सकते हैं, है ना, परफॉर्मर्स के लिए हम लोग लगाते हैं। बहुत सारे परफॉर्मर्स होते हैं, म्यूजिक वाले भी होते हैं, बैंड भी यूज करते हैं म्यूजिशियंस के लिए, ट्रूप भी लगाते हैं।
ठीक है, तो ये जानकारी रखनी है। दोनों में डिफरेंस को याद रखना है कि जो T R O U P E troupe होता है वो परफॉर्मर्स के लिए ज्यादा यूज किया जाता है, ठीक है, और डबल ओ पी होता है जहां पे हम देखते हैं कंसिस्टेंसी एक ही पीछे एक चलने की, है ना, वहां पे हम लोग इसका यूसेज लगाते हैं। ये जानकारी रखनी है। हम्म, क्या लिखा बेटा वैभव, मुझे दिखा ही नहीं, am I correct, which one? आपको मैसेज तो भेजो, then only I will say it's correct और not, else I कैसे कहूं मैं। हम्म, बिल्कुल सही, हाँ बताओ Vaibhav, send the message then only I will say ना कि करेक्ट क्या, ठीक है। तो ये इस पे ये जानकारी रखनी है, हम लोग कई बार कंफ्यूजन पड़ जाते हैं। Band of musicians, choir of singers, ना चॉयर नहीं होता, कॉयर बोलना, कई लोग चॉयर चॉयर करके स्पेलिंग सब गड़बड़ी करते थे स्पेसिफिकली थे ना, तो ध्यान रखना है। Band of musicians and choir of singers, ठीक है, परफॉर्मर्स, ये परफॉर्मर्स, ये भी लोग भी परफॉर्मर्स ही हैं, ठीक है, इनमें ध्यान रखना है हम लोगों को। <clears throat> चलो आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब गैंग, अब देखो वर्ड ही गैंग है, गैंग से अपना आप समझ जाओ, सारे मोस्टली छठे हुए बदमाशों के लिए ही वर्ड यूज किया जाता है। बदमाशों का जो ग्रुप होगा, है ना, आप लोग के स्कूल में भी जैसे ही आप लोग आते हो बदमाश बच्चे, टीचर कहती है वो गैंग आ गई, है ना, तो अब वो लगाई जाती है। तो लेबरर्स, जो लेबरर्स होते हैं, है ना, कामकाजी, अ, जो हम लोग देखते हैं, ठीक है, कर, जो, अ, मेहनत मजदूरी करते हैं, मजदूर, तो मजदूरों के भी वर्ड गैंग लगाई जाती है। लेकिन अगर एम्प्लॉयज होंगे तो हम स्टाफ लगाएंगे, स्टाफ ऑफ एम्प्लॉयज, है ना। इससे ऊपर डायरेक्टर्स का बोर्ड बन जाता है, तो हम लोग लगाते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो gang of labourers, staff of employees, board of directors, ये ध्यान रखना है। गैंग ऑफ स्लेव्स, है ना, जो स्लेव्स होते हैं, गुलाम होते हैं, उनकी भी होती है। थीव्स, चोर, चोरों की, क्रिमिनल्स, अपराधियों की, क्रुक्स, क्रुक्स भी मतलब बदमाश, हुलड्रम्स, हुलड्रम्स भी बदमाश, प्रिजनर्स, कैदी, कैदियों की भी गैंग, तो हम लोग ये वर्ड लगाते हैं। हम्म, गैंग का मास्टर है, अच्छा, हम्म, ध्यान रख, बदमाशी नहीं करनी है। ग्रुप ऑफ परफॉर्मर्स, हाँ बिल्कुल सही है। अब वैभव का मैसेज आया है, इज द रियल गैंग, ठीक है, चोर, अच्छा चोर, हाँ, थीव्स, थीव्स, क्रिमिनल्स, क्रूक्स, है ना, हुडलम्स, प्रिजनर्स, तो सारे के सारे बदमाशी हैं, सारे बदमाशी करते हैं, है ना। मजदूर भी कई बार बदमाशी करते हैं, गैंग बना के आ जाते हैं और फिर कहते हैं कि हम तो काम नहीं कर रहे, ठीक है। तो ये जानकारी रखना, अलग-अलग के लिए अलग-अलग वर्ड्स ये बना रखे हैं। तो गैंग लेबरर्स के लिए, तो स्टाफ एम्प्लॉयज के लिए, है ना, तो बोर्ड डायरेक्टर्स के लिए, ये जानकारी रखनी है हम लोग को। तो ये कई बार हमारे क्वेश्चंस इसी चीज़ों से भी आ जाते हैं, है ना, कि किसके लिए क्या वर्ड लगाना है, हम लोग को याद ही नहीं रहता, हम लोग गलत लगा लेते हैं और फिर हमारे पास में गड़बड़ी हो जाती है, किसमें, मार्क्स में। अब आ गई कैटेगरी हमारे अनकाउंटेबल की। अनकाउंटेबल जिसमें हम गिन नहीं सकते, हमने देखा हम गिन नहीं सकते। मैं कहूं कि खुशियां लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो खुशियां गिन सकता हूं, एक खुशी, दो खुशी, दस खुशी, है ना, कोई नंबर नहीं है इस चीज का। मैं कहूं मैं अपने देश पर मुझे गर्व है, है ना, तो गर्व जो है, है ना, तो वो क्या, क्या लगाऊंगा मैं, कैसे गिन सकता हूं गर्व कितना है, कि इतना किलो है, इतने ज्यादा है, इतने नंबर्स में, वी कैन नॉट काउंट इट, हम काउंट नहीं कर सकते। उसी तरह से मटीरियल नाउन पर भी हमें गौर रखना पड़ेगा। हम लोग कंफ्यूजन में पड़ जाते हैं इसलिए कि मैंने कहा कि भाई लकड़ी है, वुड है, हम काउंट नहीं कर सकते, लेकिन उससे बनी हुई चेयर्स, बेंचेस को काउंट कर सकते हैं, है ना। तो मटेरियल यानी कि जिससे किसी चीज का निर्माण किया जा रहा है। प्लास्टिक था, प्लास्टिक से ये पेन बन गया, तो I can count the pens but not the plastic, है ना। मैंने इस, इस स्क्रीन के ऊपर ये कांच लगाया, तो मैं कांच के पीस को गिन सकता हूं, नॉट द ग्लास, है ना। तो मैं कहूंगा कि सर मुझे इस खिड़की के लिए दस पीस चाहिए ऑफ ग्लास, तो मैं, मैं पीसेस को गिन सकता हूं, नॉट द प्रॉपर ग्लास, उसको नहीं गिन सकता। तो जिससे किसी चीज का निर्माण हो, अभी हमारे आसपास में क्या है, वॉल है, वॉल किससे बनी है, ब्रिक्स से बनी हुई है, स्टोन से बनी हुई है, तो मैं उन ब्रिक्स को गिन सकता हूं, है ना। स्टोन्स की बनी हुई अलग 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 शिलाएं हैं, उनको गिन सकता हूं, बट नॉट द स्टोन, ठीक है, वो अनकाउंटेबल में आता है। तो जिससे किसी चीज का निर्माण किया जा रहा है, मिट्टी है, आई कैनॉट काउंट द मिट्टी, मैं सैंड को नहीं काउंट कर सकता। लेकिन मैं अगर कहूं कि भैया बीच पे गया हूं, तो I am enjoying on sands, I am resting on sands, तो मैं कह रहा हूं मैं बीच पे एंजॉय करूं, आई कैन काउंट द सैंड्स। यहां पे जानकारी रखनी है। अब आ गया है वर्ड एब्स्ट्रैक्ट, नाम में ही एब्स्ट्रैक्ट आ रहा है, नाम ही एब्स्ट्रैक्ट है। एब्स्ट्रैक्ट जिसको आप देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, है ना, सिर्फ महसूस कर सकते हो वो, यानी कि वो सब चीजें क्या होती है, वो सारी की सारी इमोशंस होती हैं, वो सारी की सारी भावनाएं होती हैं, वो सारी की सारी कंडीशंस होती हैं, स्थितियां होती है, है ना, कि भैया वो तो गरीबी से गुजर रहा है, है ना, तो हमने कहा वो किससे गुजर रहा है, क्या चीज से, गरीबी से। तो गरीबी को आप उसको क्या कर सकते हो, काउंट कर सकते हो, आप सिर्फ महसूस कर सकते हो, देख नहीं सकते, उसकी स्थिति को देख सकते हो, ठीक है ना। हम ये कह सकते हैं कि भाई वो आदमी तो क्या है, गरीब है, तो वो क्वालिटी बता रहा है, द मैन इज पुअर। अगर मैं कहूं द मैन इज पुअर या दिस मैन इज पुअर, तो ये वर्ड जो है पुअर वर्ड, ये हमें लगेगा अच्छा पुअर वो गरीब है, अरे भाई वो गरीब है तो कौन है, नाउन वर्ड है, तो यानी कि ये वर्ड एडजेक्टिव बन जाएगा। कई बार हम लोग कंफ्यूजन में पड़ जाते हैं। मैं कहूं पावर्टी, गरीबी है ना, is a bad thing, it should be removed, है ना, it should be eliminated from India, poverty should be eliminated from India. तो अब एलिमिनेट करना है, लेकिन किसको करना है, आंसर मिल रहा है ना अब यहां पर, तो यानी कि वो आंसर देने वाला वर्ड सब्जेक्ट होगा, यानी कि वो वाला वर्ड हमारा नाउन वर्ड होगा। तो यह हमने देखा गरीबी, तो हम, हमें कंफ्यूजन में हो जाता है कई बार एडजेक्टिव वर्ड और एब्स्ट्रैक्ट नाउन के अंदर। तो ध्यान रखना एडजेक्टिव वर्ड हमेशा क्या करता है, चमचागिरी करता है, हमेशा एनहांस करता है, हमेशा मॉडिफाई करता है, डिस्क्राइब करता है नाउन वर्ड को, लेकिन नाउन तो खुद अपने आप में वर्ड है, वो तो उसी तरह से ही यूसेज में लिया जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे बात हो रही है कि वह आदमी गरीब है, तो वो गरीब है, लेकिन यहाँ बात हो रही है क्या चीज इंडिया से हट जानी चाहिए, गरीबी हट जानी चाहिए, ये जानकारी रखना। हम कह रहे हैं beauty is praised by all, सुंदरता की सब तारीफ करते हैं, लेकिन मैं अगर लिखता हूं सीता इज ब्यूटीफुल, तो अब ब्यूटीफुल है लेकिन कौन है, सीता है, ये अब खूबसूरत है। सीता कैसी है, सीता खूबसूरत है, लेकिन खूबसूरती जो है वो सब प्रेज करते हैं। Ram is an honest boy, Ram जो है उसकी क्वालिटी बता रहा है कि वो एक ईमानदार लड़का है। मैं कहूं honesty is the best policy, ईमानदारी ही सबसे सच्ची सही नीति होती है। तो कौन सी, अब आया ना जवाब मिला कौन क्या, तो ये आंसर जब मिल रहा है तो वो वर्ड हमारा क्या हो जाता है, वो वर्ड हमारा नाउन वर्ड हो जाता है। बस ये जानकारी हमें रखनी है, ठीक है। तो चलो आज मैं अपनी क्लास में यहां तक ही रखता हूं आप लोगों के लिए। आई होप आपको समझ में आया होगा। और क्वेरीज रहती है तो बिल्कुल ओपनली अपनी क्लासेस में आके आराम से पूछना है, आप लोग की क्लास है। मैं कल जल-, वापस इसी टाइम पे मिलूंगा और हम लोग आगे बढ़ेंगे और बहुत सारे टॉपिक्स के साथ में। अभी नाउन चल रहा है, नाउन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और ज़रूरी टॉपिक है, अभी हम पढ़ेंगे इसके लिए, ठीक है ना। तो मैं Harshwardhan आप लोगों से लेता हूँ विदा, जल्दी ही मिलूंगा, तब तक के लिए हास्ता ला विस्ता, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, सायोनारा।